स्वागत है दोस्तों, आज 26 जुलाई है और आज का अवसर यह जानने का है कि 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस क्यों मनाया जाता है। तो कारगिल युद्ध वर्ष 1999 में लड़ा गया था। देश के लिए सर्वोच्च बलिदान देने वाले भारतीय सैनिकों की बहादुरी की श्रद्धांजलि का समय है। हर साल 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस उन्हीं सैनिकों की याद में जो शहादत को प्राप्त हुए देश के सुरक्षा में मनाया जाता है। 26 जुलाई के दिन 1999 में भारतीय सैनिकों ने कारगिल की बर्फीली चोटियों पर लगभग तीन महीने की लंबी सशस्त्र लड़ाई के बाद पाकिस्तानी रेंजरों पर अपनी जीत की घोषणा की थी। यानी आज ही के दिन कारगिल युद्ध भारत औपचारिक रूप से जीता था। यह युद्ध 3 मई से 26 जुलाई 1999 तक हुआ था। यानी आज के दिन कारगिल युद्ध की समाप्ति हुई थी, भारत विजेता हुआ था। और अगर इस युद्ध की बात करें, आज 2023 में हम हैं, 26 जुलाई को, तो 24 साल हो गए हैं कारगिल युद्ध के। और 26 जुलाई 2023 को इसलिए 24वीं वर्षगांठ मनाई जा रही है। ऑपरेशन विजय भारतीय सेना द्वारा 1999 में जम्मू कश्मीर के कारगिल सेक्टर में पाकिस्तान के खिलाफ लड़ा गया था और अब कारगिल लद्दाख में है। जम्मू कश्मीर में, जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो क्षेत्रों में बांटा गया है, दोनों केंद्र शासित प्रदेश हैं अलग अलग। सो कारगिल अब लद्दाख यूटी में आता है। और ऑपरेशन विजय के साथ साथ भारतीय वायुसेना एयरफोर्स ने सफ़ेद सागर, ऑपरेशन स्विफ्ट सागर भी शुरू किया था और ये कारगिल युद्ध का ही हिस्सा था। कारगिल युद्ध, जिसे कारगिल संघर्ष के नाम से भी जाना जाता है, उन्नीस सौ निन्यानवे के मई जून के बीच जम्मू कश्मीर के कारगिल जिले में नियंत्रण रेखा के पास लड़ा गया था, जिसमें भारत को जीत मिली थी। यह दिन भारतीय सैनिकों को समर्पित है। इसके पीछे कहानी यह है कि 1971 के भारत पाक युद्ध के बाद कई सैन्य संघर्ष हुए। दोनों देशों ने उन्नीस में पोखरण में परमाणु परीक्षण किए भारत ने, और पाकिस्तान ने भी अपने जगह पर परमाणु परीक्षण किया, जिससे तनाव हुआ। फरवरी 1999 में स्थिति को शांत करने के लिए दोनों देशों द्वारा लाहौर घोषणा पर हस्ताक्षर किया गया, जिसमें कश्मीर संघर्ष का शांतिपूर्ण और द्विपक्षीय समाधान करने का वादा किया गया था। लेकिन पाकिस्तान सशस्त्र बलों ने अपने सैनिकों और अर्धसैनिक बलों को नियंत्रण रेखा के पार भारतीय क्षेत्र में भेजना शुरू कर दिया और इस घुसपैठ का नाम दिया गया ऑपरेशन बद्र। यानी ऑपरेशन बद्र जो पाकिस्तान के रेगुलर आर्मी के सैनिक थे, अर्धसैनिक थे, वो लोग एंट्री किया और पाकिस्तान ने कहा कि ये मुजाहिदीन लोग हैं और आर्मी के लोग नहीं हैं। इस कोड को नाम दिया गया था ऑपरेशन वज्र। ऑपरेशन वज्र का उद्देश्य क्या था? कश्मीर और लद्दाख के बीच जो संपर्क है उसको काट देना, सियाचिन ग्लेशियर से भारतीय सेना को हटाना या इसके लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दबाव बनाना। पाकिस्तान का मानना था कि क्षेत्र में किसी भी तरह का तनाव पैदा करने से कश्मीर मुद्दे को एक अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा बनाने में मदद मिलेगी, जिससे उसे त्वरित समाधान हासिल करने में सहायता होगा। अगर कारगिल युद्ध के पहले का परिदृश्य देखें तो 98-99 में सर्दियों के दौरान पाकिस्तानी सेना ने सियाचिन ग्लेशियर पर दावा करने के लक्ष्य के साथ क्षेत्र पर हावी होने के लिए कारगिल के पास गुप्त रूप से ट्रेनिंग शुरू कर दी और सेना भेजना शुरू कर दिया। इसके अलावा पाकिस्तानी सेना ने कहा वे पाकिस्तानी सैनिक नहीं बल्कि मुजाहिदीन थे, जैसा कि मैंने आपको बताया। और दरअसल पाकिस्तान इस विवाद पर अंतर्राष्ट्रीय ध्यान आकर्षित करना चाहता था, चाहे वो यूएनओ का हो चाहे वो अमेरिका का हो, कि यह अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा है, ऐसा वो शेप देना चाहता था। और भारतीय सेना पर सियाचिन ग्लेशियर से, से हटने का दबाव बनाना चाहता था, कश्मीर को अंतर्राष्ट्रीयकरण करना चाहता था, ये तमाम उद्देश्य था। शुरुआत कैसे हुआ कारगिल युद्ध का? तो तीन मई से घटना शुरू हो रही है। तीन मई से पहला इंफॉर्मेशन है भारतीय सेना को कारगिल में जो चरवाहा हैं, स्थानीय लोकल जो चरवाहे हैं, उन्होंने पाकिस्तानी सैनिकों और आतंकवादियों के बारे में सतर्क किया था भारतीय सेना को कि मूवमेंट हो रहा है। ये वहाँ के लोकल लोग भारतीय सेना को बता रहे हैं। पाँच मई को पाकिस्तानी सैनिकों ने भारतीय सेना के कम से कम पाँच जवानों को मार डाला। इंपॉर्टेंट घटना हो गई। उसके पाँच दिन बाद यानी दस मई को उन्नीस सौ निन्यानवे में भारतीय सेना ने विजय ऑपरेशन शुरू कर दिया। पाकिस्तानी सेना ने कारगिल में भारतीय सेना के गोला बारूद भंडार को निशाना बनाया, यानी पाकिस्तान अभी अटैक पर है। और 26 मई को भारतीय सेना ने हवाई हमला किया। 27 मई को भारतीय वायुसेना का मिग सत्ताईस गिरा, एयरफोर्स के चार क्रू सदस्यों की मौत हो गई। पाकिस्तान ने विमान से बाहर निकलने वाले पायलट को युद्धबंदी के रूप में पकड़ लिया। 31 मई को अटल बिहारी वाजपेयी ने घोषणा की कि कारगिल में युद्ध जैसी स्थिति है। एक जून को अमेरिका और फ्रांस ने भारत के खिलाफ सैन्य कार्रवाई के लिए पाकिस्तान को जिम्मेदार ठहराया। एक जून आ गए। पाँच जून को भारतीय सेना ने डॉक्यूमेंट जारी करके बताया कि पाकिस्तान की संलिप्तता का है, इसमें सबूत है। नौ जून को भारतीय सेना ने बटालिक सेक्टर में दो महत्वपूर्ण ठिकानों पर दोबारा कब्जा कर लिया। दस जून को भारतीय सेना ने जाट रेजिमेंट के छह सैनिकों के छत विछत सौ लौटाए। पाकिस्तान जो कैप्चर कर लिया था भारतीय सेना सैनिकों को, उसके सौ को लौटाया दस जून को। तेरह जून को भारत ने संघर्ष की दिशा बदलते हुए महत्वपूर्ण टोलोलिंग चोटी पर दोबारा कब्जा कर लिया। प्रधानमंत्री वाजपेयी ने कारगिल का दौरा किया। पंद्रह जून को बिल क्लिंटन ने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ से पाकिस्तानी सैनिकों को पीछे हटाने का आग्रह किया।
20 जून को भारतीय सेना ने 11 घंटे की लड़ाई के बाद टाइगर हिल के पास पॉइंट 5060 और पॉइंट 5100 पर कब्जा कर लिया। ये 20 जून में आप आ गए। और 5 जुलाई को बिल क्लिंटन ने नवाज शरीफ से मुलाकात की। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शरीफ ने कारगिल से पाकिस्तानी सैनिकों को हटाने की घोषणा की। 11 जुलाई को पाकिस्तानी सैनिकों ने हटना शुरू किया। भारतीय सेना ने बटाले की प्रमुख चोटियों पर कब्जा कर लिया। 14 जुलाई को भारतीय सेना ने ऑपरेशन विजय की सफलता की घोषणा की और 26 जुलाई को कारगिल समाप्त हुआ। लेकिन मैं आपको बता दूं, कारगिल में सबसे निर्णायक भूमिका जो थी वो एयरफोर्स की रही, क्योंकि एयरफोर्स ने जो अलग से एक ऑपरेशन शुरू किया और उसका नाम रखा ऑपरेशन स्विफ्ट सागर। इसमें भारतीय वायुसेना के जो मिराज 2000 फाइटर था और बॉम्बर था, उसकी महत्वपूर्ण भूमिका रही, क्योंकि टारगेट कंट्रोल करते हुए, लोकेशन को बिल्कुल लॉक करते हुए जिस तरह से मिराज 2000 फाइटर ने वहां पर बम गिराए, उससे पाकिस्तानी सैनिकों की सप्लाई लाइन टूट गई और अंततः भारत ऑपरेशन विजय को विजय घोषित करने में सफल रहा। तो आर्मी और एयरफोर्स, चूंकि ये लड़ाई काफ़ी ऊंचाई पर थी, तो आर्मी को नीचे से ऊपर जाना था और दुश्मन ऑलरेडी टॉप पर था, तो इसलिए यहाँ एयरफोर्स की ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका थी। लेकिन यहाँ पर लाइन ऑफ कंट्रोल को भारत ने कंट्रोल क्रॉस नहीं किया। एलओसी के अंदर रहते हुए कितना मुश्किल काम था, एलओसी के अंदर रहते हुए भारत ने ये काम किया और ऊपर से बॉम्बार्डमेंट किया। इसमें मिराज, मिग उनतीस सभी विमानों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो ये कारगिल का विजय दिवस है और 26 जुलाई और कारगिल विजय कारगिल-विजय दिवस का समापन हुआ था। भारत के अनेक सैनिकों ने इसमें अपने जान गंवाई थी और 24 साल हो गए हैं, 24वीं वर्षगांठ है आज। कारगिल के सभी जवानों को शहीद जो हुए थे उनको श्रद्धांजलि देने का दिन है। जय हिंद, जय भारत।